जी, लेक्चर के इस पार्ट में ना जो बात मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ वो है ChatGPT का code interpreter. आप में से कितने लोगों को उसका पता है? Code interpreter जो ChatGPT का लॉन्च हुआ है रिसेंटली। जो लोग ट्विटर पे हैं या जो लोग सोशल मीडिया पाकिस्तान से निकल के देख रहे हैं उनको पता होगा कि code interpreter नाम की एक चीज़ नहीं आई है, ठीक है। और वो क्या चीज़ है, वो भाई डेटा एनालिस्ट को रिप्लेस करने का पोटेंशियल रखती है इन अ वे जिनको बहुत एडवांस लेवल की data analysis नहीं आती। कैसे, अभी उसके बारे में हम बात करते हैं और उसको देखते हैं कि यार ये है क्या, ठीक है। Let's see, just a minute, मैं अपनी स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूँ पहले, फिर हम इसको देखते हैं कि code interpreter है क्या। Code interpreter एक ऐसी नई चीज है जो ChatGPT की प्लस के यूजर के अंदर आ चुकी है। प्लस यूजर जो हैं ChatGPT के उनके पास है ये। आप GPT-4 पे जाएं और यहाँ पे ये पड़ा होता है, और यहाँ पे लाने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना पड़ता है, सेटिंग में जाना पड़ता है, बेटा फीचर के अंदर ये code interpreter को चेक करना पड़ता है, ठीक है। तो मैं ये दिखा दिया आपको। Now you can click on this one, ये आपका code interpreter ऑन हो गया, ठीक है। आप अपना डेटा यहाँ पे करें अपलोड। यहाँ पे अपलोड करने के बाद आप पूरे के पूरे डेटा को चेक कर सकते हैं। ये मैंने टिप्स का डेटा अपलोड किया, मैंने हमें बना के रखा हुआ था एग्जाम्पल शो करवाने के लिए, ये मैंने अपलोड किया है। Sometimes it takes a lot of power क्योंकि बहुत ज्यादा लोग यूटिलाइज कर रहे हैं और ये बेटा फीचर है। बेटा का मतलब या बीटा का मतलब होता है जो अभी स्टार्ट स्टार्ट में आया है और लोग इसको टेस्ट कर रहे हैं, टेस्टिंग फेज के अंदर है। इसने क्या काम करना है यार, ईडीए जो हमने वो तीस चालीस स्टेप देखे हैं ना, वो पुराने हो गए हैं। सीधी सी बात पे बता रहा हूँ। देखिए चार महीने में लिटरली कुछ चार साढ़े चार महीने हुए, we were doing a lot of things, obviously knowledge is always better, लेकिन यहाँ पे अगर आप यहाँ पे अपना डेटा अपलोड करें, आप देखें क्या होता है। मैंने ये डेटा अपलोड किया, इसने मुझे बता दिया और वो कहता है क्या करना है, शो मी सम विजुअलाइजेशन। मैं कोई कोडिंग नहीं कर रहा, by the way back end पे जो कोडिंग हो रही है दैट इज पाइथन कोडिंग, आपको पता ही है, ये चेक करें। और ये अगर आप इसको राइट प्रॉम्प्ट देंगे ये आपको विजुअलाइजेशन भी यहीं पे दिखा देगा। इट विल टेक टाइम क्योंकि ये स्लो है थोड़ा सा, इवन के ChatGPT प्लस यूजर्स के लिए भी ये स्लो है। और ये अभी इन्होंने लॉन्च किया है दो दिन पहले, और ट्विटर पे इसका हंगामा आराई हुई पड़ी है, लोग बड़ा इसके बारे में बोल रहे हैं और ख़ासतौर पे डेटा एनालिस्ट को खतरा लाहक हो गया है कि अब हमारी ज़रूरत कम हो जाएगी कंपनीज को। ऑब्वियसली जब नए मॉडल आएंगे तो कम तो होगी, लेकिन अगर आप डेटा एनालिस्ट ही ऐसे बन जाएंगे, फ्रंट एंड को साथ में सीख लें, तो it would be a big thing.
सो ज़ाहिर बात है ChatGPT सारे का सारा काम भी नहीं कर सकती और देयर आर मेनी कंपनीज जो अपना डेटा यहाँ पे ChatGPT को देने नहीं वाले। क्या ख्याल है? क्योंकि आप डेटा अपलोड कर रहे हैं वो उनके क्लाउड पे प्रोसेस हो रहा है। So at least you can learn कि ये काम कैसे कर रहे हैं, ठीक है। बेसिकली क्या है, आप चेक कर सकते हैं कि यहाँ पे मैंने सिर्फ उसको ये लिखा है कि ये डेटा मेरा, उसने मुझे डेटा के बारे में बता दिया, इतने कॉलम है, इतने रोज हैं, ये है, फलां है, सारी चीजें। फिर मैंने उससे पूछा कि यार हिस्टोग्राम या बाकी थोड़ी सी मुझे विजुअलाइजेशन दिखाओ। उसने कहा ये कोड पड़ा है, अगर कोड देखना कोड यहाँ पे है, ये विजुअलाइजेशन पड़ी हुई है, ठीक है। आप राइट क्लिक करके इसे सेव भी कर सकते हैं। And then you can ask a lot of other things. Would you like to see more visualization such as box plot, bar chart, scatter or heat map? अब देखिएगा, show me heat map. ये मैं विजुअलाइजेशन की बात कर रहा हूँ। Even though you can ask questions to your data, direct question किसी भी किस्म के। आपको याद होगा कुछ दिन पहले मैंने आपको OpenAI related पांडा AI के नाम से एक चीज दिखाई थी, तो वो अभी स्टार्टिंग फेज में थी बिल्कुल ही, बट ChatGPT ने ये जो लॉन्च की है ना चीज, आप चेक कर ले, कोई कोडिंग की जरूरत है कहीं पे, क्योंकि प्रॉम्प्ट बेस्ड सारा कुछ हो रहा है। और आप खुद सोचें कि इसकी देखते हुए अब कितने लोगों ने फ्री में वेबसाइट्स ओपन करनी है जहां पे आप सारा कुछ एनालाइज कर सकते हैं, और एपीआई कीज के थ्रू आप कितना कुछ कर सकते हैं। जस्ट इमेजिन द possibilities, ठीक है। अब यहाँ पे प्रॉब्लम अभी तक ये है क्योंकि ये बेटा फीचर है, आप रोज और कॉलम्स बहुत ज्यादा नहीं दे सकते, हाई डायमेंशन डेटा पे ये काम नहीं करता। मैंने ट्राई करके देखा डायमंड्स का डेटा और बाकी चीजों का डेटा, ये इसकी एक लिमिट है, उससे आगे नहीं जाता। बट स्टिल अगर बेटा टेस्टिंग फीचर ये है, जस्ट इमेजिन के फ्यूचर के अंदर हैवी किस्म का जब डेटा आप इसको देंगे, इवन दो ये हो सकता है गूगल ड्राइव के साथ लिंक अप कर दें, जैसे गूगल इंटरप्रेटर वगैरह किया हुआ है उन्होंने, गूगल कोलैब, या हो सकता है ये माइक्रोसॉफ्ट के साथ इनकी कोलैबोरेशन हुई है, ये वन ड्राइव के साथ इसे लिंक कर दें। जस्ट इमेजिन द possibilities. तो ये सब कुछ होने वाला है। Even though it can show you, show me some basic statistical analysis, let's see अगर ये करके दिखाता है। बेसिकली ये है कि आपके दिमाग में अगर आपको पता है ना करना क्या है, it's going to change the world. और जारी बात है उनके लिए तो चेंज नहीं होनी जिनको पता ही नहीं है कि क्या है ये। ये वही हिसाब हुआ है कि छह महीने ला के कराटे सीखे थे, एंड ते अगले ने बंदूक कट ली। तो हमने पिछले चार माह में कोडिंग सीखी है, एंड ते ChatGPT ने अपना code interpreter कर लिया। सो दैट हैपन्स। ये data science वाहिद फील्ड है, जितनी जल्दी ऊपर जा रहा है ना उतनी जल्दी इसके अल्टरनेटिव्स भी आ रहे हैं, रिप्लेस करने के लिए टेक्निक्स भी आ रहे हैं। सो बंदा वही होता है जो अप टू डेट रहे। अप टू डेट ये नहीं कि पैंट शर्ट टाई वाई लगा के या अच्छे कपड़े पहन के, ठीक है, अच्छा बच्चा बन के, वो वाला अपडेट नहीं। अपडेट से मुराद कि आप नॉलेज बेस से अपडेट रहे। अब यकीन माने, मैं ट्वीट देख रहा था, लोग लगे हुए हैं कि जी ChatGPT का code interpreter आ रहा है, और there are many people from Pakistan as well which were working on this. ਤੇ ਸਾਡੇ हैशटैग डिफरेंट ही ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ।
फलां ने ये कर दिया, फलां ने वो कर दिया, फलां ये हो गया, फलां वो हो गया, बट इट्स फाइन, ज़ाहिर बात है ह्यूमन बींग्स हैं, लेकिन दुनिया जो प्रोग्रामर्स की दुनिया है ना वो बहुत आगे है, ठीक है। तो खैर ये बताने की बात क्या है, अब आप देखें जितना मर्जी मॉडल अच्छा बन जाए, जितना मर्जी आपको ग्राफ अच्छा दे दे, इंटरप्रेट करके भी दे दे, फाइनल डिसीजन मेकिंग अभी तक डेटा एनालिस्ट के हाथ में है। ये कुछ भी फाइनलाइज करके नहीं बता सकता, because there are many scenarios जो आपने खुद बताने होते हैं। तो अगर आप एक सीजन्ड डेटा एनालिस्ट है ना, सीजन्ड मंजे हुए खिलाड़ी हैं अपने फील्ड के, या डेटा साइंटिस्ट मंजे हुए हैं, तो आपको मसला नहीं होने वाला। ये मसला उनके लिए है जो समझते हैं कि ऑटोमेटिक एल्गोरिथम सब कुछ कर सकते हैं, but they can't do automatically, ठीक है। ऑटोमेटिक से आ, याद आया, आज आपको एक एग्जाम्पल भी मैंने करके दिखानी है कोविड नाइन्टीन की डेथ प्रेडिक्शन की, और उसके अंदर हम ऑटोमेटिक लाइब्रेरी यूज करने वाले हैं। So there are many things going on in the world जो इंशाल्लाह लोग तो कर रहे हैं, लेकिन जारी बात है अगर आप पीछे रह गए तो बहुत पीछे रह जाएंगे, ठीक है। ये वो ट्रेन है, अगर आप इससे उतर जाएंगे तो बड़ा मसला होगा। बाय द वे ये चेक करें, आपके सामने रिजल्ट शो होते हैं और आप डिफरेंट किस्म के एनालिसिस कर सकते हैं। आप, आप इसको ये भी कह सकते हैं ड्रॉ अ पीसीए प्लॉट। ऑब्वियसली इसको टाइम लगेगा पीसीए प्लॉट बनाने में, हो सकता है ये सही ना बनाए, हो सकता है वो वैसा ना बनाए जैसा आपको चाहिए, हो सकता है ये कह दे कि मुझे नहीं आता क्योंकि ये टेस्टिंग फेज में। जस्ट इमेजिन तीन साल बाद ये वाला एल्गोरिथम कहाँ पे होगा। ये अभी ChatGPT दिसंबर में लॉन्च हुआ है, नवंबर दिसंबर में, इट्स ओनली जुलाई, आठ महीने में यहाँ तक पहुंची हुई है चीज। जस्ट इमेजिन कि ये कहाँ पे जाएगा। सो बिलीव मी, इन चीजों को सीखें और साथ में अपना अप्लाई करते रहें। अब एक टर्म यहाँ पे बार बार मैं रिपीट करता आया हूँ, पिछले तकरीबन डेढ़ माह हो गया, प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग, उसको सीखें। सवाल पूछना कैसे है Large Language Model से, ये बहुत बड़ी टेक्निक है। अगर आपको सवाल पूछना आ गया ना, आप कुछ भी करवा सकते हैं इन मॉडल से, कुछ भी का मतलब कुछ भी। बाय द वे मैंने वो आ, अपनी जो एक दिन की वर्कशॉप थी जिसका नाम था AI Tools का यूज इन रिसर्च राइटिंग, अगर आप में से किसी ने उसको फॉलो किया हो या देखा हो, आपने देखा होगा मॉडल एग्जिस्ट करते हैं, आप खुद कैसे यूज करते हैं ये बड़ा मैटर करता है। How do you ask the questions to those models. वरना मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल देता हूँ। यहाँ पे कोई भी एक मैं फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ Machine Learning, ये सिर्फ लिखता हूँ, और फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं लिखता हूँ इन एग्रीकल्चर, या मैं लिख देता हूँ in for example business analytics, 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 ये मैं लिखता हूँ। और यहाँ से मैं एक पेपर पे चला जाता हूँ, just I am giving you just a little bit of tool insight कि कैसे काम करते हैं। ये पेपर पे मैं चला गया। अब ये टूल मैंने तीन चार एक्सटेंशन किए हैं, एक का नाम है हारपा डॉट ए आई, एक का नाम है साई स्पेस और एक वैसे ओपन एक्सेस की है। ये टूल तो एग्जिस्ट करते हैं, लेकिन आप कैसे यूटिलाइज करते हैं ये आप पे डिपेंड करता है। मैं यहाँ पे लिखता हूँ समराइज, या मैं फॉरवर्ड स्लैश लगा के इसकी समरी लेना चाहता हूँ, तो मुझे सारे के सारा पेपर पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, ये पूरे की पूरी समरी मेरे पास आ गई। और इसी तरह वेबसाइट्स की वेब क्रॉलिंग के थ्रू जो मैंने आपको रिसेंट कॉन्सेप्ट पढ़ाया था, क्रॉल करता है और उसकी बेस पे T F I D F लगा के आपको बेसिक जो टर्म्स हैं वो आपको निकाल के दे देता है। तो वो दौर गया कि आपको पूरी पूरी चीजें पढ़नी पड़ती थी और पूरा पूरा एनालिसिस करना पड़ता था। Now the things are towards algorithms. और जो अभी आपके साथ मैं बात कर रहा हूँ, पीछे से ये सारे मेरे पास जिस्ट आ गई है पूरे के पूरे आर्टिकल की, वो बंदा जिसने बैठ के इस पे तीन घंटे लगाने, ऑब्वियसली उसका नॉलेज बेस ज्यादा होगा, but I can actually crawl more papers in less time. तो इस वजह से ये टूल्स जो हैं ये एग्जिस्ट करते हैं, बट आप कैसे यूज करते हैं ये आप पे डिपेंड करता है, ठीक है। जैसे हमने ये ऐप बनाई है, अब किसी ने कहना है कि ये तो ऑलरेडी चैट पीडीएफ बनी हुई है तो हम वहां पे क्यों नहीं जाते, क्योंकि वो पैसे मांगना शुरू हो जाते हैं जब आप तीन चार दफा तीन चार पेपर्स को यूटिलाइज करते हैं। तो क्यों ना अपनी ऐप बना के रख लो आप, क्या ख्याल है? जो रिसर्चर्स हैं या स्टूडेंट हैं या जिन्होंने कुछ लिखना है, राइट अप करना है, आप अपनी ऐप बना लो। On top of that ChatGPT के अंदर ही अगर आपको नहीं पता तो प्लगइन्स का एक फंक्शन है, देयर आर मेनी प्लगइन्स जो आपको बहुत हेल्प आउट कर सकते हैं। एसईओ एनालिसिस एक बहुत बड़ा हवा रहा है पिछले दिनों में। आपको भी मैं बताता चलूं, जब आप कोई आर्टिकल लिखते हैं, कोई ब्लॉग लिखते हैं, तो उसका एसईओ ऑप्टिमाइज कीवर्ड्स उसमें यूज करें। कहीं जाने की जरूरत नहीं है, ChatGPT के प्लस अकाउंट में जाएं, यहाँ पे एसईओ के नाम से काफी ज्यादा प्लगइन्स हैं। अगर आप यहाँ पे सर्च करें एसईओ के नाम से काफी प्लगइन्स हैं, आप सिर्फ उन्हें बताएं कि मुझे एसईओ ऑप्टिमाइज्ड कीवर्ड्स बता दें मेरे इस ब्लॉग के लिए, आपका वो ब्लॉग गूगल में हाई रैंकिंग में आ सकता है based on this SEO analysis. ये एसईओ के सारे के सारे प्लगइन्स हैं इसके अंदर। सो, सिर्फ लिखना मकसूद नहीं है, अब थोड़ा सा स्टेप अप करना है आपने। अगर आप पहले से आर्टिकल या ब्लॉग्स लिख रहे हैं या अपना पोर्टफोलियो बना रहे हैं, now you have to step up ताकि आपको वो ज्यादा से ज्यादा लोग रीच करें। ज्यादा लोग रीच करेंगे तो आपका नाम आगे आएगा, ठीक है। खास तौर पे जब लिंक्डइन पे ब्लॉग कोई लिखते हैं ना, तो आप कम से कम एसईओ एनालिसिस उसका जरूर करवाएं। और ChatGPT या किसी भी एल्गोरिथम को बोलें, परप्लेक्सिटी हो सकता है या हारपा या कोई भी हो सकता है, आप उसको बोलें कि यार मुझे एसईओ ऑप्टिमाइज्ड एनालिसिस करके दे। फ्रेमवर्क के नाम से एक बहुत बड़ा टूल है जो बड़ी देर से मार्केट के अंदर है, and they are good in providing you SEO analysis and some other reports, but you can utilize ChatGPT की पावर। ऑब्वियसली अ, अगर आप ChatGPT आपके पास प्लस अकाउंट नहीं है, you can not actually access these functions, लेकिन, अ, पाकिस्तान में किसी फ्रीलांसर से या किसी से राब्ता करें, आपको 1500 से 2000 के करीब करीब पर मंथ वो ChatGPT का अकाउंट दे देते हैं। I started selling this ChatGPT account, लेकिन मसला क्या बना, अवाम ऐसी है, एक बंदा लेता है, 26 लोग यूज़ करना स्टार्ट कर देते हैं, तो फिर वो अक्सर औकात पासवर्ड चेंज करो, फिर नया बनाओ, so it's a hassle. Still आप आपस में 5-6 लोग मिले या अपने कज़न वजन को मिलाएं, उन्हें बोलें कि यार बाईस डॉलर हैं महीने के, but it can give us a lot of information और हमारे एनालिसिस और थीसिस राइटअप के लिए, sir you can utilize the power of, uh, ChatGPT. This was about ChatGPT जो रिसेंट न्यूज़ के अंदर था और आपको टूल मैंने बताना था, सो इट वाज फाइन।